जैहिंद जैभारत में दीपर प्रशी बजार भव यूटूब चैनल पर आपका अभी नंदन है आज का बजार देख लेते हैं निमच का केसा राय लसुन का बढ़िया और हलके मालों में अंतर है बढ़िया माल उचे हैं 200-400-300 हर क्वालिटी में कुछ भी कह सकते हैं तेज है बढ़िया मालों में केवल केवल बढ़िया मालों में कड़क मालों में चाहिए वो मीडियम हो कड़क मीडियम हो तो भी बिकरी अच्छे दाम पर आप देख सकते हैं नयल असुन भी आये था पूरी चर्चा किसान भाई के साथ कम लेकर आएंगे नयल असुन वो मंडी में अभी तो छटनी का माल लेकर आए पूरी खबर बजार सिर्फ ओर सिर्फ बढ़या मालों में उच्छे हैं बढ़या मालों में तेजे बढ़या और हलके में भारी अंतर है 8800 उपर में विका है बाकी हलके की तुलना आप तेजी से बिल्कुल ना करें क्योंकि अन्तर समय में हल देशी लसुन देख सकते हैं, माल अच्छा है, कड़क है और वजंदार माल है, कुछ बारिक माल है तो कुछ लड्डू माल भी है इसके अंदर, दोनों किस्म का माल है, मगर बारिक और मीडियम माली जादा है, इसे लड्डू तो नहीं कह सकते हैं, मगर माल अच्छा है, देख सकते हैं क्वालेटी मेरा आतों में कड़क मालों की वकत है चोटे मागों की वकत है अभी जिसमें वजन है उसी लसुन की डिमांड है और उसी में बजार अच्छा मिल रहा है और यह 4060 रुपे के दाम यह इनकिसान भाई का माल है जो विका है दोस्तों रुपे देशी लसुन विका है यह भी रायस्थान वाल है माल में इतना वजन नहीं है और उबने की शिकायत है तो कुल मिला के छोटे रेंज अच्छे माल तो 4500 विक रहे हैं बड़े भी इसी रेंज में 6000 तक भिक रहे हैं दोस्तों 3000 रुपे के दाम यह नया लसुन विका है देख सकते हैं क्वालिटी को आप जो आया है आज निमस्मंडी में एक छटनी का माल है एक कट्टा भी नहीं है आदा कट्टा है 15-15 किलो से ज्यादा नहीं होगा 3000 रुपे के दाम विका है चटनी वाला माल है यह देख सकते है तो नया लसुन आदा कट्टा वक्त ज्यादा भी नहीं बिल्कुल चटनी वाला माल है और यहें का माल है जो आया है सही माल हः ओ पन्दा से 20 दिन बाद यह तो छटनी का माल है फथल केसी है बढ़िया है एक एक बीगा का लसुन है गया साल कत्रा पिगा पिखान में इन्हों चाहिवी वही है इनकी चटनी वाला है सब दूसक्तर साथ थीनаты दो कर दो डॉप依ाल देख सकते हैं लालपत्थ्टिवाला माल है माल माझ लस्टां साङ कट का माल कुछ माल ऑच्छा है कुछ गिठान को छोड़ दो बागी एक नमबर माल है क्योंकि इस समय क्योंकि तक उच्छी क्वालेटी के उच्छे लोट देखने को नहीं मिल रहें वाल वाल說 यह सचैन्म माल यह सई फ्रकाश माल डाव यह शुटे माल भी टिकता है उंतसमय में चोटे मालों की भकत ज्यादा है और यह पुल गोला साइज का माल है जो 7100 रूपे के दाम विका इकॉत्तर सो रूपे के दाम बड़े मालों में तो अपन नहीं के सकते दम इकॉत्तर सो रूपे दुस्तो 6,000 रूपे के दाम माल अच्छा है कड़क है और काला स्पन पे आ रहा है यह पूरा लौट देख सकते हैं लट्डू किसम का माल है एक नंबर व्याइटी का लट्डू यह देख सकते हैं प्रहुत्तर क्वालेटी जो में रात्त में 6,001 रूपे के दाम विका है दुस्तो 580 रूपे के दाम पर देशी लट्डू किसम का माल विका है 5,480 रूपे दूस्तो यह राजिस्तान साइट वाला माल है जो 580 विका है वजन कम है राजिस्तान के माल इस समय तक वजन कम होने लग जाते हैं ज्यादा वजन नहीं रह पाता है यह दियान रखा मिडियम विकाय देख सकते हैं मिडियम पॉलेटि का लस्तों में एवरेज मीडियम ही बढ़िया नहीं 3611 रूपे 3611 इसमें भी उखने की शिकायत तो आ रही है 3611 रूपे के दाम पर मिडियम रस्तों देखा है जो लट्डू किसम का माल है 5290 रूपे यह भी राजतान वाल ह है 5,290 रुपीज देख सकते हैं 5,290 रुपे के दाम देख सकते हैं 5,260 रुपे देख सकते हैं 5,260 रुपे लड़ू किस्म का माल है 5,260 रुपे देख सकते हैं 8,801 रुपे के दाम देख सकते हैं 8,801 रुपे के दाम पर बेख सकते हैं के देख सकते हैं 5,260 रुपे मीडियम माल की वकत ज्यादा है क्योंकि ये मल में उभने की शीकायत और वजन कम इसलिए इन मालों में इतना बजा कम नहीं दिखेगा जितना बड़े मालों में आपको कम दिखाए 4611 रुपे के दाम विकाहे देख सकते हैं मीडियम लस्टुन और यह किसान धाई का माल है जो भीकाहे कही नाम दाद आपको लड़ू किस्म का माल है करक माल है और मीडियम लड़ू मिक्स माल है वजं दार माल है सब्सक्राइब के दाम देख सकते हैं क्वालिटी फूरा एलोट है